इंतजार और सिर्फ इंतजार एक बेरोजगार युवा सिर्फ इंतजार करता रह जाता है और सरकारें अपने मजे में चलती रहती हैं सरकारें बदलती रहती है पर बेरोजगार युवाओं का इंतजार कभी भी खत्म नहीं होता सबसे पहले तो वह एक आश्वाशन का ही इंतजार करता है कि कोई भी नेता हमें नोकरी का एक बस दिलासा भर दे दे जब दिलासा मिल जाती है तो इंतजार करता है कि वेकेंसी कब आएगी जब वेकेंसी आजाती है तो फिर उसका सेलेबस कब आएगा जब सेलेबस आ जाता है तो परिक्षा कब होगी वह डेटी नहीं आती सालों गुजल जाते हैं इस इंतजार में आखिर ये सरकारों का सिस्टम कब सुधरेगा यह भी एक इंतजार रहता है कब वह देवदूत आएगा जो इस सिस्टम को सुधारेगा और युवा बेरोजगार बेचारा इंतजार करता रह जाता है हाँ दोस्तों डैनिक भासकर की इसी न्यूज के साथ मैं अमित कुमार खत्री आप सब का स्वागत करता हूँ और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को एंड तक देखिए देखिए आज की न्यूज ये कहती है कि जो रीट का रीट मैंस का जो एक्जाम हुआ था अपन कह सकते हैं फरवरी एंड में और मार्च के फर्स्ट वीक में इनके एक्जाम कम्प्लीट हो गए थे उस समय बोर्ड अध्यक्स ने ये का था कि हमारी सारी तैयारियां कम्प्लीट हैं और हम जल्द से जल्द रिजल्ट जारी कर देंगे लेकिन इंतजार हमारा बढ़ता जा रहा है एक बेरोजगार रिवा सिर्फ इंतजार करता जा रहा है अब सूचना है कि मई के महिने में जो है वो रिजल्ट जारी किया जाएगा आखिर इस रिजल्ट में देरी क्यों की जा रही है अब देखिए हम कहा सकते हैं कि कहीं ये सिर्फ और सिर्फ पॉलिटिक्स तो नहीं है कि युवा सिफ एक उलजा रहे और ना नोकरी देनी पड़े ना ही कोई बात अब देखिए अगर रिजल्ट समय पर जारी हो तो जुलाई तक जो है वो जॉइनिंग हो जाती अपन कह सकते हैं कि 5 जुलाई से लेकर के 15 जुलाई तक जॉइनिंग हो जाती लेकिन जब रिजल्ट ही नहीं है तो काय की जॉइनिंग में ओर लेट होगी क्यों लेट आखिर हो क्यों रही है कहते हैं कि जो रिजल्ट पर आपतियां आई है 77,000 आपतियां आ गई है करमचारी चैन बोल्ड के अज्यक्ष ने कहा है कि ये जो 77,000 आपतियां आई है इन आपतियों के निराकरण में अभी ओर समय चाहिए और रिजल्ट में देरी होगी रिजल्ट में आखिर कितनी देरी होगी क्या मई के फर्स्ट वीक में तो रिजल्ट आ जाएगा अब देखिये मित्रों यहां पर ही कन्फ्यूजन है कि आखिर ये रिजल्ट जो है कब तक आएगा क्या पता मई में ये कह दे नहीं अभी तो थोड़ा सा और समय लगेगा तो बेरोजगार ही हुआ तो सिर्फ इंतजार ही करता रह जाएगा अब ये रिजल्ट में देखिये देरी क्यों हो रही है सिदी सी बात है अगर आपकी जोइनिंग लेट होगी तो आपको सेलरी भी लेट सुरू होगी आपका सर्विस भी जो रिकोर्ड है वो भी सर्विस क की टाइमिंग भी कम हो जाएगी अगर आपको दो महिने छे महिने जो डिले होता है उसकी सेलरी का नुकसान किसको होता है अब देखिये ये अगर अपन पिछे का रिकोर्ड देखें तो एक भर्टी ऐसी भी गई है जहां पर एक साल डिले कर दी गई जोइनिंग में रिजल दस से पहले की एक भर्टी में ऐसा ही हुआ है कि थार्ड ग्रेड की जोइनिंग एक साल डिले हुई थी अब देखिये अब इसका हल क्या है देखिए सरकार पर दबाव बनाया जाए कि जल्दी रिजल्ट गोशित हो और जल्द से जल्द हमें जोइनिंग मिले उमीद करता ह आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा आप चैनल पर बने रहें आपका प्यार देते रहें और आपके लिए इंफर्मेटिव वीडियो में लाता रहूंगा मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो में जै हिंद जै भारत